नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज की इस परिचर्चा में। और जैसा कि इस समय का हॉट टॉपिक है, और वो हॉट टॉपिक है कल के हुए चुनाव परिणामों का विश्लेषण, मुद्दों का विश्लेषण, प्रतिक्रियाएं और आगे क्या होने वाला है उसके लिए हमारे साथ जाने माने विश्लेषक Harsh Kumar जी हैं। आपका स्वागत है Harsh Kumar जी।
जी धन्यवाद।
इस समय तो विश्लेषण का कार्यक्रम चल रहा है। कल मैंने काफी विश्लेषण देखे जो कि इंडिपेंडेंट मीडिया द्वारा किए गए थे। आप समझते हैं ना इंडिपेंडेंट मीडिया।
हम्म।
कल न्यूज़ लॉन्ड्री पे बहुत सारे इंडिपेंडेंट मीडिया वाले इकट्ठे हुए थे, उसमें वायर वाले थे, स्क्रॉल वाले थे और बहुत सारे लोग थे। और उनका जो विश्लेषण था उसमें एक बड़ी अच्छी चीज़ आई और आरफा खानम ने कहा कि देखिए क्या है कि जब ये किसी लड़की को किसी लड़के से इश्क हो जाता है, उसके पास अच्छा जॉब भी ना हो, उसकी शक्ल सूरत भी अच्छी नहीं हो, तो लोग उससे पूछते हैं कि तुमने इसमें क्या देखा? तो वो कहती है कि बस मुझे तो इश्क हो गया। तो ये आप जो वोटर है उसका बीजेपी से इश्क हो गया है, इसलिए आप इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते।
बीजेपी। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं वो। आ, इसी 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 तरह की जो कहानी है वो कल सत्य हिंदी डॉट कॉम वाले जो हैं वो आशुतोष एंड पार्टी वहां पे भी चल रही थी।
सही कह रही है। हम्म। हम्म।
उन्होंने यशवंत देशमुख को बुलाया हुआ था, जो सी वोटर वाले हैं उनको बुलाया हुआ था, उनको पकड़ के वो बैठे हुए थे। तो उनका पहला सवाल यही था कि भाई हम भी घूम के आए मध्य प्रदेश में और हमें ये जो है undercurrent जो था ये हमें क्यों महसूस नहीं हुआ।
हम्म।
और खुद यशवंत देशमुख ये भी कह रहे थे कि भाई एक बात बताइए कि अगर
<laughs> यशवंत देशमुख को तो खुद को ही नहीं महसूस हुआ।
हाँ, वो खुद ही तो कह रहे थे। उन्होंने ये कहा, यशवंत देशमुख और योगेंद्र यादव ये दोनों कई चैनल पर कल गए, दोनों ये कह रहे थे कि भाई हमें भी महसूस नहीं हुआ कि ये कैसे हुआ और ये तो सुनामी है।
हाँ।
मध्य प्रदेश के नतीजों से सब लोग परेशान हैं। मध्य प्रदेश में लग रहा था सबको कि नेक टू नेक फाइट होगी और हो सकता है कांग्रेस को उसमें एज रहे।
हमारे विश्लेषण में भी यही आया था, नेक टू नेक।
हाँ हाँ हाँ, लेकिन जो एग्जिट पोल है और इनका एक्सिस माई इंडिया वाला सबसे बाद में आया, उसने 164 तक 161 तक सीटें दे दी, जो थोड़ा सा उन्होंने होल्ड करके रात में दिया, थोड़ा सा लेट दिया बाद में। एक्सिस माई इंडिया का दो सर्वे आए उसके इस पे, तो सभी लोग इससे हतप्रभ रह गए कि यार ये मध्य प्रदेश में क्या हो गया।
देखिए हतप्रभ तो कायदे से रहना चाहिए लोगों को। राजस्थान में जहाँ कह रहे थे कि लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी और वहाँ पे तो शुरुआत में ऐसा लग रहा था बिल्कुल एकदम बराबर चल रहा था मामला, लेकिन जिस तरीके से मध्य प्रदेश में बढ़त आगे जानी शुरू हुई उससे सारे, मेरा मानना है कि सर्वेयर अब तो ये कह सकते हैं कि हाँ हमने जो है ठीक सर्वे किया था और देखिए 160 के पास सीटें आई। लेकिन आप ये बताइए कि मतदान से पहले जितने ओपिनियन पोल आए थे कौन दे रहा था? काउंट नहीं कर रहे थे कहीं मध्य प्रदेश को, तो ये मध्य प्रदेश में क्या होने जा रहा है। और छत्तीसगढ़ की तो खैर अंतिम समय तक किसी को भनक नहीं हुई कि छत्तीसगढ़ में क्या होने जा रहा है। तो ये जो आपने आरफा जी वाली बात कही, तो ये बात कई लोगों ने कही। एक वो पत्रकार है उसमें नीलू व्यास, वो डिबेट कराती है सत्य हिंदी डॉट कॉम में रोजाना, और चार पांच वामपंथी पत्रकारों को रोज बुला लेती हैं। तो वो भी ये कह रही थी कि मैं खुद गई थी और मुझे ये करंट महसूस क्यों नहीं हुआ। तो कल मैंने जब इस पे अपना विश्लेषण किया अपने चैनल पे, तो मेरे मुंह से पता नहीं वो जो फ्लो में एक लाइन निकल जाती है, मैंने कहा कि नीरू जी आपको करंट कहाँ से महसूस होगा, आपकी पत्रकारिता वहीं करंट खत्म हो चुका है। तो मुझे लोगों ने बड़ी बधाई दी कि अरे साहब आपने बड़ा अच्छा कमेंट किया और एपिक आपने कमेंट मारा उसमें। तो ये हकीकत बात है कि कोई इसका अनुमान नहीं लगा पा रहा था कि जो भी हो रहा है। हम और आप भी सब लोग जब चर्चा कर रहे थे तो हम लोग तो छत्तीसगढ़ की तो गिनती कहीं कर ही नहीं रहे थे। अनएक्सपेक्टेड तो है, और जो जिस तरह के गए हैं नतीजे, नतीजे आए हैं वो किसी को उम्मीद नहीं थी। देखिए राजस्थान आपका, उसमें हम सोच रहे थे बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, एकदम बहुत बढ़िया मेजोरिटी आएगी। कुछ लोगों ने कहा था, मैं गया था वहाँ जयपुर, तो मेरे एक मित्र हैं उनके साथ भी हमने वीडियो बनाया था, वो कह रहे थे कि साहब ये तो 2013 वाला रिकॉर्ड पार हो जाएगा, ये ये खबरें आ रही हैं। लेकिन फिर अचानक चीज़ें बदल जाती हैं और बढ़ती बढ़त सीटें वो लगातार जो है वो मार्जिन दोनों का बीच में कम होने लगता है, ये सब चीज़ें सामने आती हैं। तो अनएक्सपेक्टेड था, और इन सब लोगों का तो धड़ाम से गिर जाना बड़ा ही नेचुरल है। पुण्य प्रसून ने तो वीडियो बनाया था जी, आपने देखी होगी क्लिप, बड़ी कल से वो वायरल हो रही है कि कल जो है देश के बदलाव का समाचार आ रहा है। उन्होंने एक दिन पहले एडवांस में <laughs> उन्होंने एक दिन पहले बना दिया कि कल देश के बदलाव की बयार बहेगी और देश में एक बहुत बड़ा बदलाव आप लोगों को देखने को मिलेगा।
हाँ, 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 देखी थी मैंने भी।
और फिर उसके बाद जब उन्होंने कल शाम वीडियो बनाया, वो भी यही कह रहे थे, अपना हाथ ऐसे मलते रह गए, उनका तो अंदाज है ये करने का। वो कहते हुए रह गए कि साहब ये तो लहर है और अपने दम पे मोदी जिस तरीके से चुनाव खींच कर ले गए हैं, तो अनएक्सपेक्टेड था।
हम्म।
और सब देखिए इस इसका अब लोगों को ये लगने लगा है कि जब 2019 में मोदी जा रहे थे तो 2018 में ये सारे स्टेट हारे थे बीजेपी ने, और उसके बाद मोदी कहाँ पहुंचे थे। अब इन लोगों को ये भी लग रहा है कि अब तो ये जीत लिए हैं, अब ये क्या करेंगे, इस बात से भी तो ये आशंकित है कि अब 2024 में मोदी क्या करेंगे, क्योंकि इसमें से तो तीन राज्यों की जो जीत है इसका क्रेडिट अभी तक तो मोदी को ही है।
कोई फेस नहीं है, किसी को खुली छूट नहीं दे रखी कि अपने छतरप जैसे इन्होंने कांग्रेस वालों ने खुले छोड़ दिए थे, कमलनाथ कुछ का कुछ कर रहे थे अपनी मर्जी से, अशोक गहलोत तो सचिन पायलट को एडजस्ट करने को तैयार नहीं थे, उनके लोगों को टिकट तक मिलने की नौबत लाले पड़ रहे थे। तो ऐसी स्थिति में सभी का जिसे कहते हैं ना धड़ाम से गिरे नीचे, वो सब उस तरह से धड़ाम से गिरे।
अच्छा, एक और बात है, जैसे आपने अभी कहा सचिन पायलट वाली बात, तो सचिन पायलट के जो समर्थक जिनको टिकट मिला था उसमें से अधिकतर जीत गए।
हाँ, वो तो जीतने ही थे। सचिन पायलट की अगर चली होती तो लोग कह रहे हैं कि बेटर पोजीशन होती कांग्रेस की, और भी क्लोज फाइट होती। अब तो बहुत पीछे रह गए, तीस बत्तीस सीट पैंतीस सीटों का फासला रह गया।
तो अब थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं कि मुद्दों पर जिन पर चुनाव लड़ा गया, उन मुद्दों का क्या होगा, क्योंकि कांग्रेस ने जिन मुद्दों पर चुनाव लड़ा तो मुद्दे जो मुझे दिखाई पड़े और उनके ऊपर हम अभी और भी चर्चा करेंगे। तो एक तो बहुत बड़ा मुद्दा जो राहुल गांधी लेके आए थे वो था जाति जनगणना का, और वो हर स्थान पर जाति जनगणना की बात कर रहे थे।
हाँ, हाँ।
उन्होंने लालू को, वैसे भी लालू के यहाँ जाके आपको पता है उन्होंने मटन वटन खुद बना के खिलाया था इनको, और वो भी हाँ सावन के महीने में।
हाँ, सावन के महीने में। हम्म।
तो उसके बाद से उनके जो ज्ञान चक्षु खुले थे उसमें तो वो केवल जाति जनगणना की बात करते थे।
हम्म।
और ये ऐसा मुद्दा था जिसको खुल के जिसका प्रतिकार करना कोई भी पार्टी अपने लिए एक प्रकार से आत्महत्या के समान था। लेकिन फिर भी मैं कहूँगा कि ये मोदी का बहुत ही एक वीरतापूर्ण कहूँगा मैं स्टेप था कि खुल के प्रतिकार किया। मोदी ने कहा कि हमारे लिए जातियां जो है वो युवा है, महिला है, किसान है, गरीब है, तो अब इतना खुल के करने के बाद अब ये जाति जनगणना वाला जो मुद्दा है इसका क्या हश्र होने वाला?
हम्म। चार हैं, सही बात, गरीब है। हम्म। नहीं, इसका तो हश्र तो कुछ होने वाला है ही नहीं। अब आप बताइए, ये स्टेट ये हारे हैं, उनमें से तीन जगह तो इन्हीं की सरकार थी, आ, मतलब दो जगह तो मेन उसमें थे ही और तीसरी जगह ये बनाने जा रहे थे सरकार। तो वहां तो किसी इनके जो चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने कभी नहीं कहा, भूपेश बघेल ने, मैंने नहीं सुना कि कभी कहा हो कि हम जातीय जनगणना कराएंगे। इनके सीएम ही जब इनके तो नेता नहीं मान रहे थे उनकी बात को, इनको पानी नहीं दे रहे थे, ये कुछ मुद्दा बन नहीं पाया और मुझे लगता भी नहीं ये मुद्दा कुछ होगा। और देखिए जो जहां जहां पे ये मुद्दा प्रभावी हो सकता था, आप यकीन मानिए हिंदी बेल्ट में ही इसका प्रभाव सबसे ज्यादा देखने को मिल सकता था। तो हिंदी बेल्ट में कांग्रेस बिल्कुल साफ है, एक टापू बचा हुआ है वो हिमाचल प्रदेश का बस छोटा सा, वो तो पूरा साफ ही हो गया।
और ले दे के अब बिहार है और बिहार में ही ये सब कुछ हो सकता था। जातीय जनगणना को लेकर इतना शोर शराबा भी बिहार में ही संभव था, जातीय जनगणना कराने की जो उतावलापन था वो भी बिहार में ही संभव था। किसी ने नहीं कहा है, किसी भी स्टेट ने कहा। बीजेपी ये कहती रही, बिहार की बीजेपी ये कहती रही कि हम तो इस मुद्दे का कभी हमने विरोध नहीं किया। अमित शाह ने तो वहां जाके रैली में कह दिया, मुजफ्फरपुर में उन्होंने जो रैली करी उसमें उन्होंने साफ जाके कह दिया अमित शाह ने कि भाई हमने इसका विरोध कहाँ किया, हमारे नेता तो साथ गए थे, जब हम लोग इसकी डिमांड कर रहे थे तो हम लोग तो साथ थे। लेकिन आप ये देखिए ना कि बराबर का ही स्टेट है उत्तर प्रदेश, कोई मांग नहीं कर रहा वहां पे, अखिलेश यादव की कहानी के अलावा और कोई कोई कह ही नहीं रहा है। तो ये मुद्दा बन कहाँ पाया मुद्दा, ये मुद्दा था ही नहीं। और इस देखिए तेलंगाना की जो जीत है, जो एक कहते हैं ना कि वो कंसोलेशन प्राइज जो मिला है कांग्रेस को, आप तो इतना एनालिसिस करते हैं, देखिए वहां की जो जीत है ना वो एंटी इनकम्बेंसी की जीत है। वहां पे बीआरएस को हटाने के लिए वोटर इस बार निकला था और बीजेपी उनका विकल्प बन नहीं पाई, उनके सामने कांग्रेस को वोट दे दिया उन्होंने, तो इस तरीके से आगे।
और बिल्कुल बीजेपी ने उस स्पेस में जो एंटी बीआरएस सेंटिमेंट का जो स्पेस था उसमें पहले तो अपने को एस्टेब्लिश किया, फिर अचानक वो पीछे हट गए।
और हाँ। हाँ, विड्रॉ कर लिया।
वो वो इनसे बहुत बड़ी गलती हुई।
हम्म।
और मुझे लगता है कि
हाँ, वो सब बांदी संजय कुमार को हटाना, वो सब चीजें जो इन्होंने की, और टी राजा सिंह वाला जो है वो इतना डिले डिसीजन होना, उन सब में इतने जितने भी ये सब डिसीजन थे, ये तो पता नहीं क्यों। और देखिए मैं अभी किसी का एनालिसिस पढ़ रहा था आपसे बात करने से पहले, तो उन्होंने उसमें साफ तौर पर लिखी कि वहां पे जो कांग्रेस ने एक नैरेटिव बनाया कि बीआरएस और बीजेपी का हाथ मिल गया है, तो उन्होंने उनका ये कहना था कि इसका बीआरएस को भले ही नुकसान ना हुआ हो, लेकिन बीजेपी को काफी नुकसान हुआ है इसका, कि ये तो साहब बीआरएस तो इससे मिल गई है और अगर हमें बीआरएस की ही सरकार लानी है, बीजेपी को वोट देंगे, बीआरएस के सहयोग से बीआरएस और बीजेपी मिलकर सरकार बना लेंगे। तो एक मैसेज गलत चला गया बिल्कुल इनके खिलाफ। तभी तो देखिए ना इनके सारे सांसद हार गए वहां पे, तीन सांसद लड़ रहे थे, तीनों के तीनों हार गए, बांदी संजय कुमार, लक्ष्मण तीनों हार गए। तो उल्टा उल्टा मैसेज चला गया।
वैसे इनका वो, वोट प्रतिशत तो डबल हो गया और सीटें जो है वो वो सीटें एक से एक से बढ़ के आठ हो गई।
हाँ, वोट प्रतिशत तो वोट वोट प्रतिशत तो बढ़ा। हाँ।
तो उस हिसाब से तो ठीक ही है, लेकिन मुझे लगता है कि यदि इन्होंने बांडी संजय कुमार को नहीं हटाया होता और कार्रवाई टी राजा
हाँ, क्या पता 25-30 सीटें आई होती।
टी राजा सिंह के खिलाफ कार्रवाई नहीं की होती या कार्रवाई कर भी ली थी तो उसको जल्दी विड्रॉ कर लिया होता, तो ये चौदह के स्थान पर बीस से ऊपर भी हो सकता था।
हम्म। हाँ।
वो बीस से ऊपर होता तो बहुत कुछ और हो सकता था।
बिल्कुल। बिल्कुल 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 सही बात है। तो वहां पे तो जो सरकार बनी है तेलंगाना में, तो वहां बीजेपी की तो फाइट हुई नहीं, वहां तो दोनों ही इंडिया अलायंस वाले लड़ गए एक तरह से। भाई बीआरएस भी बीजेपी के खिलाफ अपनी मुहिम चला रहा था कि साहब हम एक एक होंगे, हम एक होंगे, बस वो कांग्रेस थी तो उसे दिक्कत थी, वरना तो हैं तो वो सब एंटी बीजेपी फोर्सेस ही जो वहां पे चुनाव एक दूसरे को इसके खिलाफ लड़ रही थी। तो उसमें बीजेपी का तो कुछ लॉस नहीं है, बीजेपी का तो जो भी है उसने तो गेन ही किया है, एक से आठ हो गए। और उन्हें तो 2024 के लिए जो पॉजिटिव साइंस थे वो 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 भी मिल गए हैं वहां से कि जो चार एमपी जीते थे तो वो चार पांच एमपी उनके इस बार भी जीत सकते हैं। कई नई सीटें उन्होंने इस बार अर्न कर ली हैं जो कभी बीजेपी नहीं जीत पाई।
हाँ जी हाँ, अभी देखें आप इनके जो आठ सीटें आई हैं उसमें से चार तो अकेले आदिलाबाद से आई हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि वो तो उनका एक लगभग पक्का ही है, लेकिन
हम्म। तो पक्का ही बन चुका है आदिलाबाद तो।
हम्म, तो उनका गढ़ बनता जा रहा है।
जी।
और जो पूरा जो महाराष्ट्र से एक तरफ
हाँ, जो नॉर्थ वाला पार्ट है उसका तेलंगाना का।
जी हाँ जी हाँ जी हाँ।
हम्म।
तो एक तो ये जातीय जनगणना वाला जो इशू है वो तो फेल है, दूसरा इशू अडानी है। अब पता नहीं राहुल गांधी जो है वो ऐसे इश्यूज क्यों लेके चलते हैं। अब यद्यपि जातीय जनगणना वाला इशू फेल हो गया इन चुनावों में, लेकिन मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि राहुल गांधी नहीं मानेंगे, वो इसी पे चालू रहेंगे। आप क्या सोचते
हाँ, वो वो इस पे चालू रहेंगे और वो इतने से भी शायद खुश होंगे कि तेलंगाना में सरकार बन गई है, इससे भी वो खुश होंगे। और उन्हें ये लग रहा होगा जरूर कि मैंने जो जातीय जनगणना वाली कहानी वहां पे गाई थी जाके, ये उसी की वजह से सब कुछ हुआ है। तो वो तो अपनी गलतफहमी में उसमें बने रहेंगे। और वो तो देखिए कोई भी उनसे कुछ कह देता है उसी को पकड़ लेते हैं। वो जो पनौती वाली बात उन्होंने कही थी, वो अचानक ही किसी ने जनसभा में उनके सामने खड़े हुए थे, वो जब बोल रहे थे वहां, तो किसी ने कह दिया कि ये मोदी जी गए थे तो भारत मैच हार गया और पनौती है किसी ने, तो वहां से उन्होंने वो शब्द पकड़ लिया, वो उसी को कहना शुरू कर दिया। वो ये नहीं सोचते कि वो जिस चीज को कह रहे हैं उसका रिवर्स उसके इफेक्ट भी हो जाते हैं, उसका जो असर है वो विपरीत भी पड़ जाता है कई बार। और लोगों को ये लगता है कि यार देखिए भारत की टीम इतना महत्वपूर्ण मैच आ रही है तो उसमें कि मोदी जी की नहीं, उन्होंने सारे देश की उसकी जो है अपमानजनक टिप्पणी है, तो लोग उसे सेंटिमेंट से जोड़ लेते हैं अपने। राहुल गांधी को उनके जो सलाहकार है ना, वो टैगलाइन उनके लिए बना ही नहीं पा रहे हैं। वो कभी इसकी लपक लेते हैं कभी उसकी, तो इस बार लगता है कि ये करने वाले हैं। पिछले बार उन्होंने राफेल किया था, अंबानी था, इस बार अडानी, और फिर अभी ये जातीय जनगणना वाला उन्हें पड़ गया। असल में इनके क्या है कि इनके जो सलाहकार है ना, वो सारे के सारे वामपंथी हो गए इस समय।
हैं? लेटेस्ट तो कन्हैया कुमार है।
हाँ, ये जितने भी वामपंथी हैं इन्होंने सब इन, इन्होंने घेर लिया है इन्हें। और वामपंथियों ने इन्हें यही सलाह दी है कि कांग्रेस जो गर्त में जा रही है उसकी मेन वजह यह है कि कांग्रेस ने कभी जात बिरादरी की राजनीति नहीं की। तो आपको जो वो मंडल वाली पॉलिटिक्स है, जिसे कह रहे हैं कि मंडल टू पार्ट टू कहा जा रहा है इसे जातीय जनगणना को, तो किसी ने इनके कान में फूंक दिया है कि साहब ये, ये आप लाइन पकड़ के रखो तो वरना राहुल गांधी को कम से कम इतना तो पता ही है कि ये जितनी भी मंडल वाली पार्टियां हैं ये सब कांग्रेस के वोट बैंक पे ही खड़ी हुई है, इन्हीं का वोट बैंक काट के ये सब पार्टियां बनी है। तो राहुल गांधी को इतना तो कम से कम रियलाइज हो ही गया है। वो ये कोशिश कर रहे हैं कि भाई इसी बहाने से ही चलो कुछ वोट वापस लौटेंगे, कहीं तो कुछ उम्मीद बने, वरना उम्मीद ही कहाँ है, बिल्कुल एकदम अंधेरी सुरंग है।
एक एक पुरानी कहावत है ना कि आधी छोड़ पूरी को धावे और आधी रहे न पूरी पावे।
हम्म। पावे।
अब कांग्रेस का जो ओरिजिनल अगर कोalition उसको देखें तो अगर उसको हम कहें कम्युनिटी कोalition की बात करें तो उसमें सबसे ऊपर जो है वो हुआ करते थे एक अपर कास्ट और लोएस्ट कास्ट, दोनों का कोalition होता था और बीच में मुसलमान।
जी, बरा-, ये यहाँ तो आप देखें ना, यूपी में तो ब्राह्मण, दलित और मुस्लिम यही होते थे कांग्रेस का सब।
यूपी में तो बिल्कुल ये स्पष्ट था और स्थानों पर भी, और बड़ा ब्रॉडर एक उनका वो होता था, इंक्लूसिव टाइप का।
हम्म। हाँ। हम्म।
अब तो इन्होंने पूरा उसको बिखेर दिया है एक तरह से। तो ये राहुल गांधी के जिस तरह की बातें होती हैं, विशेषकर जब वो विदेश जाके जिस प्रकार की बातें करते हैं, उससे तो ये लगता है कि ये राष्ट्र के ही विरोध में खड़े हुए।
हाँ।
और साथ में आपका जो अपना जो कोalition था उसको छोड़ के आप जो दूसरों का है उसको आप हथियाने का प्रयास करोगे तो उनसे भी आप कॉन्फ्लिक्ट में आओगे।
हम्म।
तो ये वही वाली बात है। राहुल गांधी से तो हम ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट करते नहीं, क्योंकि मुझे तो लगता है वहाँ की बुद्धि का ही टोटा है।
अभी हुआ तो है, कल, कल खड़गे ने, कल खड़गे ने कहा कि हम 6 तारीख को वो मीटिंग बुला रहे हैं इंडिया अलायंस की। कल हुआ तो है इसमें। अभिषेक बनर्जी ने कह दिया कि यार तुमने तो सारा अभी जो इनका अभियान था जो इंडिया अलायंस का, तुमने तो कांग्रेस वालों ने तो डिरेल किया है, हम तो नहीं आते इस मीटिंग में।
हम्म।
अब तुम किस लिए मीटिंग बुला रहे हो? जब तो तुम 3 राज्यों के 4 राज्यों के चुनाव 5 लड़ने में व्यस्त हो गए, कभी तुम कर्नाटक के चुनाव में चले जाते हो, जमीन तुम्हारे, जमीन पे तुम्हारे पैर टिक नहीं रहे हैं कर्नाटक की जीत के बाद से। तो अभिषेक बनर्जी ने तो मना कर दिया। अभी खड़गे ने कल ही तो कहा कि हम 6 तारीख को मीटिंग बुलाने वाले हैं। ऐसी क्या उतावली आ गई कि कल रिजल्ट आया और मीटिंग बुलाने लगे आप? जब इन्हें अगर आप बताइए कि अगर ये इसमें से राजस्थान, मध्य प्रदेश अगर या छत्तीसगढ़ 2 स्टेट और जीत गए होते तो क्या मीटिंग बुलाते? ये ये किसी को किसी से बात करने के लिए तैयार ना होता। राहुल गांधी ने तो अरविंद केजरीवाल को मिलने का समय नहीं दिया था। आप बताइए आज तक अरविंद केजरीवाल से फेस टू फेस हुए कभी राहुल गांधी? वो कई महीने तक इंतजार करते रहे, ये विदेश चले गए कर्नाटक के चुनाव के बाद, फिर इंडिया अलायंस की वो पहली बैठक पटना वाली हो गई, केजरीवाल कहते रहा भाई मुझे मिलना है मिलना है, टाइम नहीं दिया। अखिलेश यादव को टाइम नहीं दिया। अखिलेश यादव सीरियस हो गए कि साहब ये हमें गठबंधन में लेंगे, वहां वो लिस्ट लेके बैठे हुए हैं, उधर दिग्विजय सिंह ने और कमलनाथ ने सारे टिकट बांट दिए। फिर वो कह रहे हैं अखिलेश यादव के हम तो शून्य आया, हमारे लिए तो यहाँ शून्य ही बचा। तो कहाँ इनकी अपनी जुबान पे टिक कहाँ रहे थे? ये तो जमीन जमीन पे पैर तो इनके अब आएंगे ना। अब इन्हें पता लगा है कि क्या हकीकत है। जैसे हिंदी पट्टी में पूरी तरह से साफ हुए हैं, तो अब इन्हें हकीकत सामने आने लगी है। और तीन चार स्टेट हैं जहां पे एडजस्टमेंट होना है, और है ही क्या, महाराष्ट्र में, बिहार में, पश्चिम बंगाल में, केरल में, और तो कोई स्टेट बचती नहीं है, बाकी सब सेटल्ड है।
जी, और इसमें और भी देखें जो और इनका एक बड़ा भारी जो एक इशू जो इन्होंने लेके रखा है वो फ्रीबीज का है, जो इन्होंने केजरीवाल से चुराया है। अब केजरीवाल जो है वो ओरिजिनल है, इनका जो है वो नकल है।
हम्म।
और जैसा अभी आप कह रहे थे कि भाई एक बात होती है क्रेडिबिलिटी की, कि मोदी ने कहा कि मोदी गारंटी है, तो मोदी पर लोगों का विश्वास तो है।
हम्म।
आप यदि 2019 के Lok Sabha चुनाव को उठा के देख लें तो इन्होंने बहत्तर हजार रुपए का वादा किया था।
हाँ, वो एक कैलकुलेशन लेके आए थे ये अपनी, न्याय करके कुछ किया था।
हाँ, न्याय करके, और मोदी ने बारह हजार क्या किया था किसान सम्मान निधि वाला।
हम्म। हम्म। लोगों को बारह हजार पे भरोसा हुआ। हाँ
लोगों को बारह हजार पे भरोसा हुआ, बहत्तर हजार उन्होंने रिजेक्ट कर दिया पूरी तरह से।
बिल्कुल, ये छत्तीसगढ़ में तो ऐसे ही हुआ है। वहां पे वो जो मैं, महतारी वंदन योजना क्या थी, बीजेपी ने कहा कि हर महिला को हर घर में, भले में अगर तीन महिलाएं हैं तो तीन हजार, हर महिला को एक हजार मिलेंगे।
हाँ।
और बीजेपी वालों ने उसमें क्या किया कि उन्होंने वहां पे फार्म भरवाने शुरू भी कर दिए कैंपेन के दौरान कि आप फार्म भर दो, हमारी सरकार आएगी आपको सौ परसेंट मिलेगा। और यही undercurrent था जो वहां का मेन विश्लेषण निकल के सामने आया छत्तीसगढ़ का, वो यही है कि महिलाओं ने एक तरफा मतदान किया है वहां बीजेपी के समर्थन में। और अब ये एक तरह से मैं बताता हूं आपको कि ये मोदी की जिसे कहते हैं ना एक एक ब्रांड बन गया है, महिलाओं का जो फेथ है उनपे, वो कोई भी योजना हो, ये लाडली बहन योजना, जो भी योजनाएं ये ला रहे हैं, हर राज्य में अलग अलग नाम है उसके, लेकिन कहीं ना कहीं सभी जगह दे ही रहे हैं कुछ ना कुछ। तो उन उन पे भरोसा कर रहे हैं लोग, क्यों? क्योंकि वो डिलीवर कर रहे हैं, दूसरे स्टेट्स में डिलीवर किया है, उत्तर प्रदेश में किया है, कई जगह डिलीवर करके दिखाया है, तो लोगों का भरोसा बन रहा है। इनकी बात पे कोई भरोसा ही नहीं कर रहा है।
तो अब 2024 में क्या इश्यूज बनते हुए देख रहे हैं आप? क्योंकि मोदी ने तो अपना गारंटी का इशू चला दिया, मोदी ने अपना टेम्पलेट सेट कर दिया, ये बोल दिया कि भाई हमारे लिए तो चार ही जातियां हैं और वो है युवा, किसान, महिला और गरीब। तो एक प्रकार से उन्होंने तो ये पूरा का पूरा जाति जनगणना वाला रिजेक्ट कर दिया और उसके बाद भी लोगों ने उनको झोली भर भर के वोट दे दिए।
हम्म।
दूसरी जो है अभी हिंदुत्व का जो सबसे बड़ा उत्थान आने वाला है और जो उत्साह आएगा राम मंदिर के उद्घाटन के आसपास, वो तो अभी बाकी है। तो फिर इस इसका निदान ये कैसे करेंगे हमारे इंडिया अलायंस वाले?
हाँ। कुछ नहीं है, कोई निदान इनके उसमें नजर नहीं आ रहा। क्योंकि एक बात और भी है संजय जी, आप ये देखिए कि इनके पास कोई ऐसा, एक कहते हैं ना कि अगर कोई थोड़ा सा ऐसा मास्टरमाइंड टाइप कोई ऐसा आदमी हो, कोई जो चाणक्य नीति अपनाने वाला, राजनीति का जानकार, ये जैसे कि ले दे के ये शरद पवार वगैरह हैं, तो कोई ऐसा नेता भी तो होना चाहिए ना कि आपके पास जो इस उस मोदी की जो विजन है उसकी काट में कुछ निकाल के लाए। ऐसा कोई है भी तो नहीं इनके पास। कि कोई कोई रणनीति नहीं बनाएंगे ये। जिस तरीके से आज की स्थिति में आप देखना 2024 तक यही स्थिति चलेंगी और इसी स्थिति में सब चुनाव लड़ जाएंगे। कोई कहीं पे लड़ेगा, कोई कहीं पे लड़ेगा, कोई किसी की सुनेगा, कोई किसी के, कई, कई जगह ऐसा भी होगा कि कांग्रेस का भी प्रत्याशी खड़ा होगा, सपा का भी खड़ा होगा, बसपा का भी खड़ा होगा, सब जगह यही कहानी होने वाली है हर स्टेट में। सब कोई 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 आसार नजर नहीं आता मुझे तो इनका।
तो ऐसी स्थिति में पिछली बार <laughs> ये जो अभी तीन चुनाव हुए हैं, आप ये देखें कि ये पैंसठ सीटों में से इनके पास तीन सीटें थी कांग्रेस के पास, और वो तीन सीटें तब आई थी जबकि ये तीनों प्रदेश उन्होंने विधानसभा चुनावों में जीते थे
हम्म। हाँ।
केवल चार महीने पहले। उसके बाद इनकी सीटें टोटल आई थी तीन, यानी दो आई थी छत्तीसगढ़ में और एक आई थी मध्य प्रदेश में, और नकुलनाथ वाली, और राजस्थान में था शून्य।
और एक हाँ, नकुल नाथ वाली। हम्म। हम्म। हाँ,
तो अब आपको क्या लगता है क्या होगा?
यही होगा। और इस बार तो नकुल नाथ भी नहीं बचेंगे। नकुल नाथ के बारे में लोग कहा जा रहा है कि वो नकुल नाथ का प्लान था कि वो धीरेन्द्र शास्त्री को लेके आए अपने प्लेन से, उनके पैर वैर छुए उन्होंने। तो कांग्रेस वाले तो ये कह रहे हैं कि हमें तो इन्होंने ही मरवा दिया, कमलनाथ ने किसी की सुनो नहीं। वो राहुल गांधी ये कह रहे थे कि वो जो सुनील कोनुगोलू है, वो जो वहां पे मैनेज कर रहा था डीके शिव कुमार का चुनाव, तो राहुल गांधी ने कहा कि भाई इसको यहाँ रख लेते हैं, आप इसके हिसाब से मैनेज करा लो।
हम्म। हम्म।
लेकिन कमलनाथ ने बताया जाता है कि उन्हें वहां रुकने नहीं दिया एक भी दिन, कि नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए। और ये जो दोनों प्रभारी बनाए गए थे वहां के, जेपी अग्रवाल दिल्ली वाले और मुकुल वासनिक, इनकी एक दिन ही सुनी। ये दोनों, इन दोनों ने सरेंडर कर दिया, आके राहुल गांधी से साफ कह दिया कि नहीं साहब, हम ये हम कमलनाथ के साथ काम नहीं कर सकते। तो वो एक स्ट्रेटेजी होती है ना कि दोनों पार्टियों में बिल्कुल विपरीत चीजें थी।
बीजेपी में सारा सब सेंट्रल से कमान हो रहा था, किसी को कोई छूट नहीं थी, चाहे उसमें कितना भी रिस्क हो। उसी रिस्क का नतीजा भी है कि राजस्थान में इतनी कम सीटों पर अटके हैं। शायद यहाँ अगर किसी को छूट दी होती या किसी फेस को आगे बढ़ाया होता तो शायद सीटें यहाँ भी बेहतर पोजीशन में आती, सब अपनी अपना चुनाव लड़ रहे थे तो बीजेपी का मोदी के नाम पर जो वोट मिला वो मिल गया। तो कांग्रेस में उल्टा था इसका, कांग्रेस ने हाईकमान की कोई सुनने के लिए तैयार नहीं था। वहां उन्होंने बाईस एमएलए के टिकट काटे छत्तीसगढ़ में, वो पंद्रह सीटें आ रहे हैं वो उनमें से, भूपेश बघेल जिनके टिकट काटे बाईस में से पंद्रह सीटें हार गए वो। मैं ये नहीं कह रहा कि अगर वो बाईस के बाईस के नहीं कटते तो इसका मतलब ये था कि बहुत साफ था उनके सामने कि उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है। वो विधायक अगर लड़े होते तो भी वो सीटें हारते, क्योंकि वहां लोगों में नाराजगी थी। उनके तो आठ या नौ, आठ नौ तो करीब मंत्री हार गए, सात या आठ कितने। और टीएस सिंह देव जिनको वहां
मंत्री तो वैसे भी अधिकतर मैं ना, मेरा तो अनुमान ये है कि देखिए कि किसी भी पार्टी के, रूलिंग पार्टी के 60% एमएलए तो हारते ही हारते हैं, और जो मंत्री होते हैं वो 70% से अधिक हारते हैं।
हाँ मंत्री ज्यादा हारते हैं।
उनका रेट जो है हारने का ज्यादा होता है।
आपके राजस्थान में भी सारे हारे हैं, छह या सात कितने हारे पता नहीं, राजस्थान में तो आपके हाँ तो बहुत बहुत हार गए हैं मंत्री।
17 हार गए 30 में से, 30 में से 17 हार गए।
हाँ सत्रह हार गए। मंत्रियों मंत्री सबका बुरा हाल ही है जी।
तो अब त-, आप क्या 2024 के बारे में क्या भविष्यवाणी करेंगे? उत्तर प्रदेश में क्या होगा? क्योंकि उत्तर प्रदेश में एक और नई बात आई थी बीच में कि जब ये जातीय जनगणना वाला मामला खड़ा हो रहा था तो कुछ लोगों ने एक बार फिर से केशव प्रसाद मौर्य की जो महत्वाकांक्षा थी वो जगा दी थी। यदि आपने उसको थोड़ा सा देखा हो तो वहाँ से फिर से एक नैरेटिव लोगों ने चलाना आरंभ कर दिया था योगी के खिलाफ। लेकिन अब मुझे लगता है कि
नहीं, मुझे इसमें अब लगने लगा कई बार जो है ये केशव प्रसाद मौर्य जो है ये बलि का बकरा भी बनने लगे हैं। ये लोग घुमा फिरा के सबको लगता है कि ये एक दुखती हुई रग है और पार्टी के एक कमजोर कड़ी है, तो लोग बार बार इनको पुश करते हैं। लेकिन यूपी का मामला संजय जी मैं बताऊं आपको बिल्कुल सेटल्ड है और 2014 रिपीट होगा यहाँ पे। 70 प्लस सीटें आने जा रही हैं, बिल्कुल 73 आई थी और 73 से कम बिल्कुल नहीं आएंगी यहाँ पे।
बल्कि और ज़्यादा होगा।
यहाँ पे तो बिल्कुल क्लीन स्वीप होगा यूपी का, तो आप तय मान लीजिए यूपी में कोई चांसेस नहीं है। इवन समाजवादी पार्टी के लोग भी ये कहने लगे हैं कि ये जो अभी सीटें डिम्पल विम्पल की जीती हुई है ये भी जाएंगी सब। बहुत मुश्किल है। पिछली बार तो मुलायम सिंह थे, मुलायम सिंह ने अपनी जीत ली थी सीट, तो इस बार तो हाँ मैनपुरी वाली, तो ये बाईपोल में जीत ली इन्होंने, वरना मुलायम सिंह की सिंपैथी में जीत ली।
मैनपुरी वाली। हम्म।
अब देखना डिम्पल यादव भी आ रहेगी, तो यहाँ चांसेस है नहीं। अखिलेश यादव ने तो छोड़ ही दिया, वो विधानसभा में चले गए, पता नहीं चुनाव लड़ेंगे कि नहीं। तो बिल्कुल क्लीन स्वीप होना है यहाँ पे, और कोई बीजेपी के लिए तो बिल्कुल रास्ता साफ है यहाँ पे। मोदी जी को मैक्सिमम सीटें मिलने वाली हैं यहाँ से।
हाँ, तो फिर तो जब ये स्थिति बिल्कुल स्पष्ट ही हो गई ना, फिर तो ये रिपीट होगा।
हम्म, बिल्कुल।
और विशेषकर जब आप देख रहे हैं कि अन्य स्थानों पर, जैसे उदाहरण ले लीजिए महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में उनको इतनी सीटें देनी पड़ती थी, तेईस सीटें देनी पड़ती थी शिवसेना को, अब तो वो नहीं देंगे।
हम्म, हाँ, सही बात है, वो नहीं देंगे,
अब वो अधिक सीटों पर लड़ेंगे तो अधिक सीटें जीतेंगे महाराष्ट्र में भी।
ज्यादा जीतेंगे। हम्म। और अभी महाराष्ट्र में कॉम्बिनेशन टेस्ट भी तो हो गया।
और बिहार में भी अधिक सीटें लड़ेंगे, बिहार में भी अधिक सीटें लड़ेंगे।
महाराष्ट्र में ये भी कॉम्बिनेशन सेट हो गया है कि वहां पे उसका टेस्टिंग भी हो गई है कि ये एनसीपी जो अजीत पवार वाला खेमा आया है, ये वोटिंग परसेंटेज बढ़ा रहा है इनके साथ। ये तो टेस्ट हो गया वहां पे, जो अभी चुनाव हुए थे पीछे पंचायत के जो चुनाव हुए थे, उनमें क्लीन स्वीप कर दिया उन्होंने, साफ कर दिया।
जी हाँ।
अब की बार तो सुप्रिया सुले हार रही हैं, जो भी आंकड़े वहां के आ रहे हैं, सुप्रिया सुले हार रही हैं बिल्कुल श्योर इस बार, वो भी नहीं बच रही है इस बार। तो फिर बचेगा क्या? महाराष्ट्र, यूपी और बिहार, तीन स्टेट सेटल हो जाएं और उधर से फिर पश्चिम बंगाल थोड़ा सा ताकत लगा देता है। पश्चिम बंगाल में भी चांसेस फिर पुराने बन गए। और देखिए इसमें छत्तीसगढ़ में ये भी आ गया कि ये द्रौपदी मुर्मू वाला दांव भी कामयाब रहा है। आदिवासी सब जगह बीजेपी को वोट दे रहे हैं, मध्य प्रदेश में भी, राजस्थान में भी, गुजरात में भी दिए हैं इससे पहले, यहाँ भी दे रहे हैं। और उधर तो आदिवासियों का बड़ा महत्वपूर्ण भूमिका होने वाली है। और उधर जो है रणदीप हुड्डा ने मैतेई लड़की से शादी कर ली है।
हम्म, हम्म, हम्म।
<laughs> तो नॉर्थ ईस्ट में भी जो है कहानी शुरू हो गई है। रणदीप हुड्डा जो है,
अरे नॉर्थ ईस्ट तो आज देखा नहीं आपने मिजोरम का क्या हुआ? मिजोरम में भारतीय जनता पार्टी ने कांग्रेस से ज्यादा सीटें जीती।
हाँ, वहां पे तो वहां पे तो एक तरह से एनडीए की ही सरकार बन रही है मिजोरम में तो।
हाँ, ये कह रहे हैं कि ये जेडपीएम जो है ये स्पॉन्सर्ड है बीजेपी की पार्टी।
हाँ, ये सारे बागी थे ना, वो जो लड़े थे, ये सारे बागी थे। तो पिछली बार अलग अलग लड़े थे, इस बार पार्टी से लड़े हैं ये। तो इन्हें तो कहेंगे ही लोग कि ये सब बीजेपी के सपोर्टेड हैं। तो नॉर्थ ईस्ट का मामला सेटल हो गया है, असम पूरी तरह से सेटल हो गया है। और मुझे लगता है कि जैसे कि महाराष्ट्र में होने वाला है, अगर ये बिहार में अपनी ताकत पे लड़ेंगे तो बेहतर पोजीशन में ही आएंगे, कोई खराब पोजीशन बिहार में भी नहीं आने वाली है इनकी। तो हिंदी पट्टी पूरी सेटल्ड हो गई है इनकी, राजस्थान से और उधर बिहार तक। तीन तीन सौ पार है इस बार संजय जी बीजेपी, निश्चित रूप से आप मान लीजिए।
और पिछली बार 303 थे।
वो जो कमी वो, हाँ वो जो मतलब साढ़े तीन सौ पार, सॉरी तीन सौ नहीं साढ़े तीन सौ पार, वो जो पिछली बार थोड़ी बहुत कमी रह गई थी उसे उस, उससे पार है इस बार, साढ़े तीन सौ प्लस है। और जो चार सौ वाला लोग नारा देते हैं तो ये कहीं उसी के बीच में साढ़े तीन सौ चार सौ के बीच में सेटल होने जा रहा है मामला, जो संभावनाएं बनती हुई नजर आ रही हैं मुझे तो। क्योंकि अब देखिए ये केरल में कांग्रेस भी डाउन जाएगी, मैक्सिमम हो चुका उसका, पंद्रह सीटें आई थी वहां से, वहां भी कुछ ना कुछ उनका, हाँ तो वहां भी डाउन ही जानी है, उससे बेस्ट कुछ होना नहीं है उनका।
हाँ, पंद्रह सीटें लेने।
और चर्चा जो चल रही है वो तो अक्सर मैं तो कहता हूँ, जैसे कि अन्ना मलाई कहते हैं कि अगर मोदी जी इस बार किसी साउथ की एक सीट से चुनाव लड़ लें तो साउथ में भी प्रभाव पड़ सकता है इसका। कई स्टेट।
तेलंगाना में लड़ लेना चाहिए।
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। तेलंगाना में तो बहुत ही सुरक्षित रहेंगे, कोई सी भी सीट इनके लिए छोड़ दी जाए तो वहां से लड़ सकते हैं।
हम्म।
और तेलंगाना का मतलब है कि ये उधर आंध्र में भी इसका प्रभाव आएगा और तेलंगाना का सीधा सीधा तमिलनाडु से भी कनेक्ट हो जाता है वहाँ का, तो पूरे चार पांच स्टेट पे इसका प्रभाव पड़ सकता है निश्चित रूप से। करना चाहिए, दो जगह से लड़ना चाहिए मोदी जी को इस बार, 2014 की तरह करना चाहिए। क्या जरूरत है, जैसे बड़ोदरा से और बना, बनारस से लड़े थे, लड़े इस बार भी, एक सीट छोड़ दें फिर बाद में बनारस वाली छोड़ दें, क्या दिक्कत है।
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। और आम आदमी पार्टी तो अब कांग्रेस से समझौता करती दिख नहीं रही, क्या लग रहा है आपको?
आम आदमी पार्टी का मैंने आपको एक Twitter हैंडल बताया था संजय जी, आपका मेहता, वो दारूबाज मेहता, उसके कल के ट्वीट आप देखिए जरा निकाल के, उसने क्या क्या ट्वीट किए हैं।
हम्म।
उन्होंने उनका ट्वीट आया है कि खड़गे ने इंडी अलायंस की बैठक बुला ली, अब हार गए तो ये नहीं, ये याद आ गया है। उसके सारा दिन वो एंटी कांग्रेस ट्वीट करते रहे। और लोगों का ये कहना है कि वो जो Twitter हैंडल है वो आम आदमी पार्टी का Twitter हैंडल है, घोस्ट हैंडल है, और अरविंद केजरीवाल उससे ट्वीट कराते हैं। तो उन्होंने तो साफ कर दिया केजरीवाल के, तो उन्होंने कहा कि अब ये यहाँ चार सीटें मांग रहे थे, हम एक भी सीट नहीं देंगे इनको दिल्ली में, कांग्रेस वाले जहां इनके मुख्यमंत्री हैं ये वहां नहीं जीत पा रहे हैं, हमें मरवाएंगे यहाँ, हम क्यों इन्हें एडजस्ट करेंगे, हम इन्हें पंजाब में भी नहीं करें। तो आम आदमी पार्टी वाला तो खुल के खेलेगा, उसके पास तो बढ़िया मौका है।
हम्म। बिल्कुल बढ़िया मौका है। और आम आदमी पार्टी वैसे भी पंजाब में अगर अलग-अलग लड़ते हैं ये और भारतीय जनता पार्टी अलग लड़ती है तो भारतीय जनता पार्टी ज़्यादा सीटें ला सकती है। पिछली बार तो एक ही सीट आई थी उनकी।
हाँ। दो आई थी पिछली बार। आ, हाँ, सोम सोम प्रकाश और ये इनकी सन्नी देओल वाली।
हाँ, दो बार आई थी, एक।
सनी देओल तो इस बार लड़ नहीं रहा है, कोई और लाना पड़ेगा उसकी जगह। तो आम आदमी पार्टी भी अगर अकेले चुनाव लड़ेगी तो आप ये तय मानिए कि तीन या चार सीटें कम से कम आम आदमी पार्टी जीतेगी वहां पे, इससे कम सीटें नहीं जीतेगी। और अंत में वहां पे जाके ये अकाली और बीजेपी को साथ आना पड़ेगा, वरना अकालियों का भी कुछ नहीं होने वाला है, उनका भी खाता नहीं खुलने वाला है। सुखबीर सिंह बादल, हरसिमरत कौर बादल, ये भी हारने वाले हैं, उन्हें भी वापस आना पड़ेगा। बीजेपी के वोटों से तो जीते हुए हैं दोनों मिलके, अपने दम पे कहाँ जीते हुए हैं ये? 2019 में तो साथ ही
हाँ, लेकिन मुझे ये आप यदि ये देखते हैं तो पंजाब में मुझे अब नहीं लगता कि बीजेपी उनसे जूनियर पार्टनर के रूप में है। जो प्रकाश सिंह बादल थे तो बात अलग थी, सुखबीर में वो चीज़ नहीं है कि वो भारतीय जनता पार्टी उसका जूनियर पार्टनर बने।
हाँ, नहीं सीटें कम देंगे उन्हें, नेगोशिएशंस दूसरी तरह की होंगी।
हाँ नहीं वो उसमें चेंज होगा ना संजय जी, तेरह सीट है, दस तीन का होता था, अब हो सकता है छह सात का हो, आठ पाँच का हो, उस तरह की सेटलमेंट होगा ना। अब दूसरी तरीके से निगोशिएशंस होंगी ना, मैं उस हिसाब से कह रहा हूँ। एक तो एक इन्हें आना पड़ेगा, वरना अकेले में बीजेपी को भी नुकसान है और अकालियों को भी नुकसान है।
हाँ वो तो है, लेकिन लॉन्ग टर्म में तो अकालियों का पिछलग्गू बन के भारतीय जनता पार्टी ने बहुत स्पेस खोई है। नहीं तो 2014 के बाद जिस प्रकार से मोदी का राइज हुआ था, उस समय अगर ये अकाली दल का पिछलग्गू बनना बंद कर देते तो सुधार हो सकता था।
असल में मोदी जो थे प्रकाश सिंह बादल को मानते थे बहुत, ये हकीकत बात है, वो बहुत मानते थे, उनकी वजह से उस समय सब चीजें नहीं हो पाई।
हम्म।
तो चीजें चेंज होंगी, जैसे, जैसे महाराष्ट्र में हुआ यहाँ भी चेंज होगा। अब कम सीटें देंगे उनके तो निश्चित रूप से बीजेपी ही एज पर रहेगी, मेन पार्ट मेन वही रहेगी, पिछलग्गू फिर अब अकाली नजर आएंगे वहां पे, बीजेपी नहीं नजर आएगी अगर कम सीटों पे उन्हें लड़ाएगी तो।
हाँ, और भी इश्यूज हैं, क्योंकि अकालियों ने एक जो ये एसजीपीसी वगैरह है, ये तो पूरी तरह से <laughs> एंटी इंडिया और एंटी हिंदू का रोल अदा करने लगे हैं और खालिस्तानियों के समर्थक के रूप में उनके जत्थेदार जो है वो पाकिस्तान में जाते।
लेकिन एसजीपीसी में संजय जी, दिल्ली में जो एसजीपीसी का धड़ा है ना, उसमें बीजेपी ने बहुत तगड़ी सेंध लगाई है। एसजीपीसी के दोनों जगह।
नहीं, वो देखिए एसजीपीसी हरियाणा और एसजीपीसी दिल्ली, इनको मैं पंजाब वाली एसजीपीसी के साथ में नहीं रखता है इनको। तो एक्चुअली एसजीपीसी पंजाब को बिल्कुल आइसोलेट करके, क्योंकि आज भी एसजीपीसी पंजाब के पास आपके उत्तराखंड के, हिमाचल के, इनके सबके गुरुद्वारे हैं, इनको अलग करना चाहिए, क्योंकि ये पूरी तरह से एक बिल्कुल भारत विरोधी रोल करने लगे। वो भी एक चीज़ देखनी पड़ेगी।
हाँ, ये तो है। हाँ सही बात।
तो अब 2024 की बिसात बिछ चुकी है और एक स्टेट जिसके बारे में और विशेष चर्चा की आवश्यकता है वो संभवतः महाराष्ट्र है, क्योंकि मुझे भी महाराष्ट्र में अभी तक इनका डायरेक्शन समझ में नहीं आ रहा है कि अंत में कौन रहेगा। अभी लेटेस्ट ये आ रहा है कि भाई कि चाचे चाचा और भतीजा मिलने जा रहे हैं आपस में, तो, तो चाचा भतीजे के पास आएंगे कि भतीजा वापस चाचा के पास जाएगा, ये भी स्पष्ट नहीं हो रहा है।
नहीं, चाचा पड़ेगा जी, कोई चांस है नहीं भतीजे के उधर जाने के, चाचा को ही आना पड़ेगा इधर। चाचा भी समझ गया है, उस, उसे सुप्रिया सुले को भी बचाना है, बहुत काम है, बेटी को बचाना है, कैसे करेंगे? अपनी राज्यसभा उनकी खत्म हो रही है शरद पवार की अगले साल, फिर कैसे करेंगे? उन्हें ही आना पड़ेगा।
जी, जी, जी। राज्यसभा की बात आपने की तो ये तीन स्टेट जीतने से राज्यसभा में भी स्ट्रेंथ बढ़ने वाली है भारतीय जनता पार्टी।
हाँ बिल्कुल, 16-17 सीटें खाली होने वाली हैं अभी शुरुआत में ही, अप्रैल तक ही मेरे ख्याल में Lok Sabha के चुनाव जब चल रहे होंगे मार्च अप्रैल में, उसी समय राज्यसभा का भी चुनाव हो रहे होंगे, कई सीटें खाली हो रही हैं।
हम्म। हम्म।
तो, तो, ये तो अभी तो चर्चा यही है कि सोनिया गांधी जा रही हैं राज्यसभा, इस बार नहीं लड़ रही रायबरेली से, यही खबरें आ रही है कि उन्हें कर्नाटक से डी के शिव, शिव कुमार ने रिक्वेस्ट की है कि आप यहाँ से चले जाओ, क्योंकि फिर वो हार जाएंगी तो बंगला खाली करना पड़ेगा 10 जनपथ वाला।
हम्म।
तो वो पहले से ही
<laughs> कौन सी सीट सेफ है वैसे कर्नाटक में? <laughs>
नहीं, मैं कह रहा हूँ कि राज्यसभा से, राज्यसभा में भेजने की बात हो रही है।
राज्यसभा के लिए तो मैंने कहा Lok Sabha की सीट वहां भी कोई सेफ नहीं है
हाँ। नहीं नहीं, Lok Sabha नहीं, इन गांधी परिवार के लिए कोई सीट इस समय सेफ नहीं है
पूरे भारत में।
इस, इस देश की सबसे सेफ सीट से ही राहुल गांधी इस समय सांसद हैं, वायनाड, उससे सेफ सीट है नहीं कोई, जहां चा-, 4-6 लाख मुसलमान वोट।
लेकिन वो तो सेफ तभी है जब लेफ्ट फ्रंट उनकी मदद करे।
हाँ, लेफ्ट वाले और मुस्लिम लीग वाले जब तक इनके साथ हैं।
मुस्लिम लीग वाले तो साथ रहेंगे, लेकिन लेफ्ट फ्रंट वालों ने भी तो पिछली बार इनकी मदद ही की थी।
अब देखिए लेफ्ट इस बार कैसे होता है इंडिया अलायंस में, ये तो, ये तो चैलेंज है इनके सामने, कैसे सेटल करते हैं वहाँ पे, अ, कैसे करते हैं, 50-50 करते हैं कैसे, वो 15 सीटें हैं, वो 5 सीट पे कैसे मानेंगे?
तो सीरियसली कहाँ लड़े?
अगर उन्हें ये कहने लगे हम जो 15 हैं अपनी विनिंग हमारी सीटिंग जो है हम तो उसे रिटेन करेंगे, बाकी 5 पे आप लड़ लो, तो 5 पे क्या लेफ्ट वाले मानेंगे वहाँ? ये तो बड़ा सवाल है। और अगली बार तो वहाँ माहौल बन रहा है इनका, इनके खिलाफ भी, लेफ्ट वालों के खिलाफ भी माहौल खूब बढ़िया बन रहा है वहाँ। भ्रष्टाचार और जो इतने सारे वहाँ पे घोटाले और वो सब सामने आ रहे हैं, स्मगलिंग, दुनिया भर के तामझाम, केरला स्टोरी, तो 2026 तक केरल में भी सीन बहुत बदलने वाला है।
2026 तक बदलेगा ना, 2024 में तो पिछली बार
हाँ, 2024 में तो वही है ना, क-, कांग्रेस वाले कहेंगे कि हम 15 सीट अपनी रखेंगे, 5 आप लड़ लो, तो फिर कैसे बनेगी वहां? तो बात बनेगी ही नहीं। वो तो कहेंगे ना कि हम ज्यादा पे लड़ेंगे। लेफ्ट वाले जिनकी सरकार है वो 5 पे कैसे मान जाएंगे वहां? 20 में से झगड़ा होगा वहां, वही केवल वहीं टेस्ट होना है और कहीं टेस्ट है ही नहीं इसका, मैं बता रहा हूं आपको। बिहार वगैरह सब जगह सेटल है, वहीं पे टेस्ट होना है इस इंडिया अलायंस का और कुछ नहीं है।
बंगाल में भी होगा ना टेस्ट।
अरविंद केजरीवाल नहीं छोड़ेगा इनके लिए सीट, आप तय मान लीजिए। अब ये जो 3 राज्यों में हार होगी तो अरविंद केजरीवाल तो छोड़ेगा नहीं। महाराष्ट्र में इनकी कोई चलती नहीं है, बिहार में वहां सब लालू और नीतीश वो सब अपने हिसाब से सेट करेंगे, वहां पे इनका कुछ नहीं होने वाला। तो ले देकर ये दबाव बनाने की स्थिति में कहाँ पे हैं? बस केरल में सब जगह सेकेंडरी और थर्ड पोजीशन पे तो हैं। तमिलनाडु में भी कितना पीछे हैं। तमिलनाडु में कौन इनकी स्टालिन सुन रहा है? उसने तो वीपी सिंह की मूर्ति लगवा दी वहां <laughs> स्टालिन ने।
<laughs>
तो, तो बताओ अब वीपी सिंह की मूर्ति लगवाने का मतलब तो सीधा गांधी फैमिली को ही जो है बेइज्जत करने वाली बात है ना।
<laughs> आइए आज की चर्चा का अब समापन करते हैं।
<laughs> तो कौन सुनेगा? जी।
सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। Harsh Kumar जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
नमस्कार।